Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ टमाटर की बहुत ही लाजवाब सी चटनी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही लाजवाब होता है। तो हमने यहाँ पे लिया है 600 ग्राम पकी हुई लाल लाल टमाटर। अब इस टमाटर को हमें पीछे से चाकू से प्लस का साइन दे देना है। इसे चीरा लगाकर सारे टमाटरों को हमें एक साथ कर लेना है। तो हमने सारे टमाटरों में चीरा लगा लिया। अब एक बर्तन में पानी बॉईल करने के लिए बिठाते हैं। जब पानी हमारा उबल जाए या हल्का गर्म हो जाए तो सारे टमाटरों को उसमें डालते हैं और एक उबाल आने तक इसे बॉईल करते हैं। तो लीजिए, टमाटर हमारा बहुत ही अच्छी तरह से उबल गया है। बस इससे ज़्यादा हमें नहीं उबालना है क्योंकि हमें इसका छिलका बाहर निकालना है। तो थोड़ा ठंडा हो जाए तो सारे टमाटरों का छिलका हमें अच्छे से बाहर निकाल लेना है। बिल्कुल सारे टमाटरों को हमने छिलका बाहर निकाल लिया। अब एक चाकू से इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर देते हैं। तो सारे टमाटरों को हमने अच्छे से छोटा टुकड़ा कर दिया। आप चाहें तो यहाँ किसी मैसर की सहायता से इसे मैश भी कर सकते हैं, पर हमने यहाँ चाकू से काटा। अब एक पैन लेते हैं। अब उसमें डालते हैं एक चम्मच सरसों का तेल और दो बड़ी लाल मिर्च और एक छोटी चम्मच पाँच फोरन। इसे एक सेकंड के लिए भूनते हैं। जब ये हल्का लाल हो जाए तब उसमें अपने सारे टमाटरों को उसमें डालकर उसे अच्छे से मिक्स करते हैं। और इसे मिक्स करने के बाद इसमें डालते हैं एक छोटी चम्मच नमक और थोड़ी सी हल्दी पाउडर और इसे भी डालकर अच्छे से मिक्स करते हैं। और इसे मिक्स करने के बाद इसका फ्लेम लो करते हैं और ढककर पाँच से दस मिनट तक इसे पकने देते हैं। तो जब तक हमारी चटनी पक रही है तब तक उसके अंदर जो डालना है उसे कट कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे लिया है आम सत। हम लोग इसे आम सत कहते हैं और इसे आम पापड़ भी कहते हैं जो आम के जूस से बनता है। आप लोग इसे क्या कहते हैं प्लीज़ कमेंट करके बताना। तो इसके हमने छोटे-छोटे टुकड़े करना है और इसे मैं आधा ही दे रही हूँ। तो हमने इसे छोटे-छोटे टुकड़े में कट कर लिया। ये चटनी में जाते ही चटनी का स्वाद बहुत ही अच्छा हो जाता है और बहुत ही अच्छा लगता है। तो प्लीज़ इसे स्किप ना करें, इसे ज़रूर डालें। तो, तो हमने सारे इसे कट कर लिया। अब इसे एक बर्तन में उठा कर रख लेते हैं। और इसके साथ ही यहाँ पे मैंने कुछ खजूर लिए हैं, इसे भी कट कर लेना है और इसके बीज को बाहर निकाल लेना है। तो दोनों साइडों से कट करके और बीज से इसके बीज को निकाल दें। बस ऐसे ही लंबा लंबा इसे सारे खजूर को हमें काट लेना है। तो इसी तरह तो लीजिए हमने कट कर लिए। हमने यहाँ पे थोड़ी सी किशमिश ली है, थोड़ी सी काजू और आमसत और खजूर, मैंने यहाँ इतना सामान लिया है। तो चलिए देखते हैं हमारी चटनी के क्या हाल है। तो चटनी हमारा बहुत ही अच्छे से पक चुका है, काफ़ी पानी छोड़ा है और इसे थोड़ा पानी को सुखा ले और फिर इसमें डालते हैं। हमने यहाँ एक कप चीनी डाला है। चीनी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इसमें पूरी चटनी को आप गुड़ में भी बना सकते हैं। तो चीनी के गलते ही हमने सारे जो भी ड्राई फ्रूट्स लिए हैं सबको इसमें डालते हैं। काजू, किशमिश, आमसत और खजूर सबको डालकर अच्छे से करते हैं मिक्स।
तो हमने सबको अच्छे से मिक्स कर लिया और इसे ढक कर पाँच मिनट के लिए इसे और लो फ्लेम पर पकने देते हैं। तो लीजिए, पाँच मिनट हो गए। हमने इसे ढककर पाँच मिनट और पका लिया। देखिए चटनी का कलर कितना खूबसूरत आया है और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। खाने के बाद अगर आप एक चम्मच करके कुछ मीठा लें तो इस चटनी को आप घर पे ज़रूर बना के रखें और ये बहुत ही अच्छी और बहुत ही चटपटी सी चटनी बनकर तैयार होती है। बस फ्लेम को करते हैं ऑफ़ और चलिए इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो मज़ेदार सी चटनी बनकर तैयार हो गई है। तो आप भी इसे बनाएं और खाएं, बताएं आपको ये कैसी लगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ इसे लाइक करना और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो फिर से मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।